अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel Urdu novel point. Episode start करने से पहले, जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें। रीडर्स, आज की एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज के एपिसोड में मुतसिम करेगा अपनी मोहब्बत का इजहार, जिसे सुनकर घर वालों का क्या रिएक्शन होगा। अब ये आपको सारी एपिसोड रीड करने से पता चलेगा और आप लोगों ने टारगेट पूरा नहीं किया कल की एपिसोड पर। और अब इस एपिसोड पर 200 लाइक्स और 30 comment कंप्लीट होंगे, तभी नेक्स्ट एपिसोड आएगी। और प्लीज़ comment लॉन्ग करा करें। तो चलें आज की एपिसोड रीड आउट करते हैं। नावल नेम Deewani_yar_di, तहरीर Zunaira Khan, किस्त नंबर सेवन। तुमने हमें यहाँ क्यों बुलाया है? सिकंदर साहब स्टडी रूम में सोफे पर बैठे अपने सामने खड़े मुतसिम खान को खड़े देखते हुए बोले। इनके साथ ही कुछ फासले पर इरम बेगम बैठी हुई अपने खूबरू बेटे को उलझन ज़दा नज़रों से देख रही थी। स्टडी टेबल के पास रॉकिंग चेयर पर बैठा Kazim khan टांग पर टांग रखे टेबल पर पड़े पेपर वेट को तेज़ी से घुमाता हल्का हल्का दाएं बाएं मूव कर रहा था। मुतसिम ने अभी तक इसे इसे भी कुछ नहीं बताया था। मैं शादी करना चाहता हूँ, मुतसिम कुछ तवक्कुफ़ के बाद बोला। हाँ, तो इसमें इतना सस्पेंस फैलाने वाली क्या बात थी? ये तो अच्छी सोच है कि तुम शादी करना चाहते हो। इरम तुम्हारी शादी के हवाले से कितनी परेशान थी, सिकंदर साहब मुस्कुरा कर बोले। जबकि पास बैठी इरम बेगम तो बेटे की ये बात सुनकर खुशी से खिल ही उठी थी। मैं अभी तुम्हारे बाबा को कॉल करके बताती हूँ कि तुम शादी के लिए मान गए हो, ताकि वो शाहिद से बात कर लें। इरम जल्दी से उठती मुतसिम का माथा चूमती बोली। वो सब कुछ जल्दी जल्दी करना चाहती थी कि इतनी मुश्किल से तो इसने शादी के लिए हामी भरी थी, कहीं मना ही ना करते। जबकि चेयर पर झूलता काजिम इरम बेगम की आंखों में आंसू देखा आंसू देख मुस्कुरा गया। ये तो सुनती जाए मैं शादी करना किससे चाहता हूँ। इरम बेगम अभी दरवाजे तक पहुंची ही थी कि मुतसिम की आवाज़ ने इनके चलते कदम जकड़े। आयशा से और किससे करना चाहोगे? तुम्हारी बचपन की मंगेतर है, इससे ही शादी करोगे ना? इरम मुड़ते इसके चेहरे की जानिब देखते नरमी से गोया हुई।
उससे नहीं, मैं अमीरा के मामू की बेटी से शादी करना चाहता हूँ। लहजा सर्दो सपाट था। आंखें इरम बेगम के चेहरे पर जमी हुई थी, जो हैरानो परेशान खड़ी इन्हें ही देख रही थी। ये तुम क्या कह रहे हो मुतस्सिम? पूरा ख़ानदान जानता है कि तुम्हारी आयशा के साथ निस्बत तय है बचपन से, और ये बात तुम भी बहुत अच्छे से जानते हो, तो फिर ये सब क्या है? सिकंदर साहब जो पुरसुकून से बैठे थे, खफगी से गोया हुए, जबकि पीछे बैठा काजिम मुस्कुरा रहा था। वो जानता था दाल में कुछ तो काला है। मुतस्सिम का यूं मिनटों में पूरा हाल खाली करवाना इसे भी खटक रहा था और इसके पूछने पर भी उसने इसे नहीं बताया था। मैं जानता हूँ मेरी आयशा के साथ निस्बत तय है, लेकिन वो बड़ों का फ़ैसला था जिसे मैंने कभी नहीं माना था, और मेरी शादी ना करने की यही वजह थी। आयशा को मैंने शुरू से ही एक बहन की नज़र से देखा है, उससे शादी का तो मैं सोच भी नहीं सकता था। और वो जो बचपन से तुम्हारे नाम से मंसूब बैठी है, इसका क्या? तुम्हारे बाबा की इज्जत का क्या? क्या मुंह दिखाएंगे वो ख़ानदान वालों को? और सबसे बड़ी बात, वो सफदर की बहन है। अगर तुम इसकी बहन से शादी नहीं करोगे तो क्या वो तुम्हारी बहन को अपनाएगा? इरम चलती इसके रूबरू खड़ी होती चिल्लाई थी। सफदर ऐसा बिल्कुल नहीं करेगा। वो ख़ानदान वालों की मुझे परवाह नहीं, कौन क्या सोचता है, क्या बात करता है, मुझे इस सब से कोई लेना देना नहीं। और रही बात आयशा की, तो इसे भी बहुत जल्द एक चाहने वाला हम सफ़र मिल जाएगा जो इससे मोहब्बत करता होगा। आप दोनों कल ही हिना के वालिदैन से बात करेंगे शादी की, मुतस्सिम ने अपना हतमी फ़ैसला सुनाया था। उनसे बात करने से पहले हमें तुम्हारे बाप से बात करनी होगी, उसकी रज़ा के बिना हम कोई कदम नहीं उठाने वाले, सिकंदर साहब ने दो टोक कहा। बाबा से मैं बात कर लूँगा, आप बस कल उनसे बात कर रही हैं, मुतस्सिम ने अटल लहजे में कहा। तो इरम बेगम और सिकंदर साहब इसे बस घूरते ही रह गए। और हाँ, मैं अमीरा की रुखसती के साथ ही हिना की रुखसती भी चाहता हूँ। इसकी इस बात पर सिकंदर साहब और इरम बेगम ने हैरानगी से इसकी जानिब देखा, जो कल तक शादी के लिए मान नहीं रहा था और आज दो दिन में रुखसती भी चाहता था।
हिना के वालिदैन ने अगर मना कर दिया तो ये भी बता दो, फिर हमें क्या करना है? सिकंदर साहब ने तंज किया, क्योंकि इन्हें पूरा यकीन था, इन्हें ना, क्योंकि इन्हें पूरा यकीन था, इन्हें ना में ही जवाब मिलने वाला था। हिना अभी छोटी थी और पढ़ रही थी, और सबसे बड़ी बात, इसका बड़ा भाई अभी कंवारा था। इसकी शादी के बाद ही वो हिना का इरादा रखते थे। वो मेरा मसला नहीं, वो आपका मसला है। मुझे बस दो दिन में रुखसती चाहिए। ये सब कैसे करना है वो आप जाने, मुतसिम कहता दोनों को हक्का बक्का छोड़ता काजिम के बिल्कुल सामने वाली चेयर पर बैठ गया। हम इन्हें फोर्स नहीं करने वाले, अगर इन्होंने ना कहा तो हम मज़ीद कोई बहस नहीं करने वाले, सिकंदर साहब होश में आते बोले। तो ठीक है, मैं कल ही इसे उठवा कर निकाह कर लूँगा फिर फिर मुझे मत कहिएगा कि तुमने ऐसा क्यों किया। कोई शरीफ घर का ऐसे काम करता है? मैं तो शरीफ़ों की तरह आपको रिश्ता लेने भेज रहा हूँ। अगर इन्हें मेरी शराफत पसंद ना आई तो मुझे फिर शराफत भूलनी पड़ेगी। सिगरेट सुलगाता वो साथ में सिकंदर साहब और इरम बेगम को भी सुलगा गया था। देखा अब्बा कितना बदतमीज़ हो गया है, ये पहले तो ऐसा नहीं था, पहले मोहब्बत भी तो नहीं हुई थी। सिगरेट का धुआं हवा में छोड़ता बोला। काजिम तो लाट साहब के तेवर देख अशश कर उठा था। मैंने कितनी बार कहा है इस मनहूस को हमारे सामने मत पिया करो। सिगरेट को देखते सिकंदर साहब इस बार गुस्से से बोले थे। आपकी बहू आ जाएगी तो छोड़ दूंगा। काजिम तुम इसे कुछ समझाते क्यों नहीं? इरम बेगम इस बार काजिम से मुखातिब हुई थी। मेरी सुनता होता तो यूं शादी के लिए ज़िद नहीं कर रहा होता, बल्कि लड़कियों के नाम से भी दूर भागता। काजिम पेपर वेट रोकता बोला तो इरम बेगम ने पहलू बदला और दिल में शुक्र किया वो इसकी बात नहीं मानता, वरना तो वो पोते पोतियों से ज़िंदगी भर महरूम ही रहती। चलो बेटी, चलो बेटी यहाँ से, इन दोनों से तो बात ही करना फजूल है। सिकंदर साहब दोनों को एक नज़र गुस्से से देखते वहाँ से निकलते चले गए। इनके पीछे पीछे इरम बेगम भी वहाँ से चली गई।
ये मोहब्बत कब हुई? अभी पाँच घंटे उनतालीस मिनट पंद्रह सेकंड पहले। सिगरेट का गहरा कश लेते इसकी आंखों के सामने दो नीली आंखें लहराई। वो गुलाबी होंठ जिनके किनारे पर बना काला तिल, जिसे देखते ही से इन्हें छूने की या सिगरेट की तलब महसूस होती थी। पहली नज़र की मोहब्बत मोहब्बत नहीं, सिर्फ अट्रैक्शन होती है। अगर अट्रैक्शन होती तो नज़रों से ओझल होते ही वो दिल से उतर चुकी होती, लेकिन वो तो मेरे हवासों पर आहिस्ता आहिस्ता कब्ज़ हो रही है। सिगरेट से ज़्यादा तो अब इसकी तलब होने लगी है। वो काजिम की जानिब देखता मुस्कुराता हुआ सिगरेट सामने टेबल पर पड़ी एशट्रे में मसलता बोला। ये मोहब्बत मोहब्बत कुछ नहीं होती, क्यों खुद को बर्बाद करना चाहता है? बर्बाद तो अब हो चुके, अब इसके साथ आबाद होना चाहता हूँ। वैसे मुझे अंदाज़ा नहीं था पहली नज़र की मोहब्बत इतनी धुआंधार होती है। मुझे तो सब्र ही नहीं आ रहा मुतसिम। मुतसिम ने एक और सिगरेट लबों में दबाते सुलगाई थी। और इसकी बर्बादी भी बहुत धुआंधार होती है। मिसाल तुम्हारे सामने है, इसलिए कहता हूँ अभी वक्त है, संभल जाओ। वक्त ही तो नहीं है संभलने का, अब अंजाम जो भी हो ये दिल भुगतने के लिए तैयार है। सिगरेट का धुआं हवा में छोड़ते इसने कुर्सी की पुश्त से टेक लगाकर अपनी आंखें मूंद ली। काजिम ने इसे देख नफ़ी में सर हिलाया। महनूर और हिना जैसे ही अमीरा के कमरे में दाखिल हुई, कमरे का हाल देख दोनों ने खुले मुंह के साथ एक दूसरे को देखा और फिर इनकी नज़र वार्डरोब में घुसी अमीरा पर पड़ी। या अल्लाह, अमीरा कमरे को क्या हुआ? हम तो इसे सही सलामत छोड़ कर गई थी, कहीं हमारे पीछे से कमरे में ज़लज़ला तो नहीं आया था? महनूर आंखें फैलाए कमरे का जायज़ा लेती बोली। ज़लज़ला नहीं, गॉडज़िला आया था, सब तबाह बर्बाद करके चला गया। अमीरा ने गुस्से से कपड़े वार्डरोब से बाहर फेंके। क्या सच में गॉडज़िला यहाँ आया था? हिना ने हैरत से पूछा। और तुम्हारे कपड़े भी गॉडज़िला ने काटे हैं? हिना ज़मीन से इसके कपड़ों के टुकड़े उठाती गोया हुई। कहीं काजिम भाई वाला गॉडज़िला तो नहीं आया हुआ था? अमीरा की ब्यूटी बोन पर दांतों के निशान देखती महनूर मुस्कुराती हुई बोली। तो अमीरा इसकी नज़रें अपनी गर्दन पे देख हड़बड़ाती हुई जल्दी से गर्दन को अपने दुपट्टे से छुपा गई।
ऐसा कुछ नहीं है, चलो अब तुम दोनों तफ्तीशें करना बंद करो और जल्दी से कमरा साफ़ करो, तब तक मैं काजिम को कॉफ़ी बनाकर देकर आती हूँ। अमीरा हफीफ सी होती बोली। ओ माय गॉड, लड़की आज ही निकाह हुआ और आज से ही शोहर की खिदमत शुरू कर दी। माहनूर को झटका लगा, जबकि हिना कमरे का सामान समेटती अमीरा को देख मुस्कुराई। तो इसमें क्या बड़ी बात है, अब वो मेरे शोहर हैं, इनका ख्याल मैं नहीं रखूँगी तो कौन रखेगा? अमीरा नाक फुलाकर बोली। हाँ भाई, पता है वो अब आपके शोहर हैं, लेकिन यूँ पहले दिन से ही काम करने लग जाओगी तो काजिम भाई तुमसे सारी ज़िंदगी फिर काम ही करवाएंगे। और आज तो तुम्हारा निकाह हुआ है, अभी तुम पूरी तरह इनकी बीवी नहीं बनी, तो कोई ज़रूरत नहीं इनके काम अभी से करने की। माहनूर इसे बेड पर बिठाती समझाते हुए बोली। नहीं, काजिम नाराज़ हो जाएंगे और पता नहीं इन्हें कॉफ़ी की कितनी तलब हो। तुम्हें पता तो है वो कॉफ़ी कितनी पसंद करते हैं। अमीरा फ़ौरन अपनी जगह से उठी। हाँ, तुम लोगों के ख़ानदान के मर्द कितने अजीब हैं, एक को कॉफ़ी बहुत पसंद है और एक को सिगरेट। हिना मुतसिम के बारे में सोचती बोली। तुम्हारे ख़ानदान के मर्द तो बहुत शरीफ हैं जैसे, तुम्हारा भाई भी कोई ना कोई नशा करता होगा। माहनूर तंजिया बोली। नो नेवर, मेरा भाई बहुत शरीफ है, मेरे भाई जैसा शरीफ इंसान इस पूरी दुनिया में नहीं है। आज तक इन्होंने कभी किसी बुरी चीज़ को हाथ नहीं लगाया। शराब सिगरेट जैसी चीज़ों से तो वो नफ़रत करते हैं। हिना अपने भाई के बारे में सोचती चहकती हुई बोली। नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। माहनूर ने नफ़ी की। ऐसा ही है हिना, हिना ने जो कहा है वो सच है। इस बार अमीरा बोली। अमीरा को अपना वो कज़न बहुत प्यारा और अजीज़ था। अच्छा ऐसी बात है, अब तो मुझे तुम्हारे भाई से मिलने का इश्तियाक हो रहा है। हाँ क्यों नहीं, भाई बहुत जल्द पाकिस्तान आने वाले हैं। हिना बोली। अच्छा बातें कम करो और जल्दी से रूम साफ़ करो, इससे पहले मामा फूफो रूम को देख लें। मैं अभी काजिम को कॉफ़ी देकर आती हूँ। अमीरा कहती दुपट्टा अच्छे से अपने सर पर ओढ़ती बाहर निकली। हाय रे यार, हाय रे यार की दीवानी ना हो तो। माहनूर आहें भरती हिना की मदद करवाने लगी।
अमीरा कॉफ़ी बनाती काजिम के पोर्शन में आई थी। सीधा इसके कमरे की जानिब गई। काजिम के पोर्शन में कोई मेहमान नहीं था। वजह इसको ज़्यादा रश पसंद नहीं था, इसलिए जो थोड़े बहुत मेहमान आए हुए थे वो रोहान साहब की जानिब ही ठहरे थे। अमीरा रूम को नॉक करती अंदर दाखिल हुई, जहां सामने ही ब्लैक ट्राउज़र और वाइट शर्ट में मलबूस Kazim khan सोफे पर बैठा गोद में लैपटॉप रखे इस पर तेज़ी से कुछ टाइप कर रहा था कि दरवाज़ा नॉक होने पर इसने नज़रें उठाकर दरवाज़े की जानिब देखा और वहाँ से अमीरा को अंदर आते देख वो कुछ सेकंड के लिए इस पर से जैसे नज़रें ही हटाना भूल गया। ग्रीन लॉन्ग फ्रॉक पहने, फुल स्लीव बाजू में, सर पर अच्छे से दुपट्टा लिए वो इसके दिल के तारे छेड़ गई। ज़िंदगी में पहली बार इसके दिल की धड़कनें गैर मामूल हुई, लेकिन सेकंड का खेल था, वो इसके शहर से निकला था। चांद की तरह दमकते चेहरे को इग्नोर करता वो वापस लैपटॉप की जानिब मुतवज्जा हुआ था। काजिम, आपकी कॉफ़ी। अमीरा ने इसके सामने टेबल पर कॉफ़ी रखी थी और फिर सीधी होकर मुड़ी थी। इसे जल्दी जाकर हिना और महानूर के साथ कमरा साफ करवाने में मदद करवानी थी। अगर इससे पहले इसकी मामा कमरे में पहुंच जाती तो इसकी क्लास पक्की थी इनके हाथों। कहाँ जा रही हो? काजिम ने इसे जाते देख पुकारा। वो अमीरा खान को टॉर्चर किए बिना जाने दे देता, ऐसा मुमकिन ही नहीं था। वो अपने घर जा रही हूँ, अमीरा पलटती इसे देखती बोली। मैंने कहा जाने को? नहीं, अमीरा ने ना में सर हिलाया। जब तक मैं ना कहूँ तुम यहाँ खड़ी रहोगी। काजिम ने इसे हुक्म देते कॉफ़ी का कप टेबल से पकड़कर लबों से लगाया और फ़ौरन ही बाहर थूक दिया। ये क्या है? काजिम ने खराब सी शक्ल बनाकर पूछा। कॉफ़ी है, अमीरा ने फ़ौरन से जवाब दिया। तो फिर इतनी कड़वी क्यों है? अमीरा ने इस बात पर हैरानगी से आंखें छोटी करके इसकी जानिब देखा। कॉफ़ी कड़वी नहीं होगी तो क्या मीठी होगी? हाँ, मीठी होनी चाहिए। आज मेरा मीठी कॉफ़ी पीने का दिल कर रहा है, इसलिए जाओ दोबारा बना कर लाओ। काजिम के नए हुक्म पर अमीरा ने इसे घूरा, लेकिन कहा कुछ नहीं। चुपचाप कॉफ़ी का कप उठाया और बाहर चली गई, जबकि काजिम इसकी पुश्त को देखता मुस्कुराया।
अमीरा थोड़ी देर बाद फिर नई कॉफ़ी बनाकर लाई और इसके सामने टेबल पर रखी और सीधी होकर खड़ी हो गई। काजिम ने कॉफ़ी उठाकर लबों से लगाई और इस बार भी बाहर झटक दी। इतनी मीठी, क्या मुझे शुगर कराने का इरादा है? जाओ दोबारा बना कर लाओ, कम मीठे वाली। अमीरा ने नाक फुलाते कॉफ़ी का कप टेबल से उठाया और चली गई। वो इस वक्त इससे बहस करके वक्त ज़ाया नहीं करना चाहती थी। इसे वापस जल्दी जो जाना था अपने कमरे में। यहाँ पर तो सब सो चुके थे सवाए इस गॉडजिला के, लेकिन इनके पोर्शन में सब उठे हुए थे। अभी भी वो सबसे छुपते छपाते यहाँ आई थी। अमीरा फिर काफ़ी बनाकर लाई तो काजिम ने कोई कोई ना कोई हामी निकाल कर इसे दोबारा बनाने को कहा था। ऐसा तीसरी बार नहीं, पांचवी बार हुआ हो चुका था और अब वो छठी बार कॉफ़ी बनाकर लाई थी और अब ये लास्ट कॉफ़ी थी। अमीरा ने आते कॉफ़ी का कप टेबल पर अब की बार पटकने के अंदाज में रखा था। अब जैसी भी है पी ले, अब दोबारा मुझसे नहीं बनने वाली। अमीरा दुपट्टे को ठीक करती बेजारी से बोली। एक बार बार कॉफ़ी बनाने का गुस्सा इसे चढ़ा था, दूसरा दुपट्टे को संभालते वो निढाल हो चुकी थी। काज़म लैपटॉप बंद करता, टेबल पर एक साइड पर रखता, सीधा होकर बैठा और कॉफ़ी का कप लबों से लगाया। लेकिन इस बार इसने बाहर थूका नहीं था, खामोशी से पी गया था। जिसे देखते अमीरा शुक्र का सांस भरती वहाँ से जाने के लिए मुड़ी। कहाँ जा रही हो? बारी आवाज़ पर इसके कदम थमे। इसने गहरा सांस खारिज करते, खुद को पुरसकून करते पीछे मुड़कर देखा। वो जितना खुद को कुछ भी बुरा बोलने से बाज रख रही थी, काजिम जान बूझकर इसे गुस्सा दिला रहा था। अपने कमरे में सोने मैं बहुत थक गई हूँ, मुझे नींद आ रही है। सुबह से शादी के फंक्शन स्टार्ट होने वाले हैं, तो मुझे इस वक्त सख्त आराम की ज़रूरत है। तो शहज़ादे सलीम की इजाज़त हो तो क्या मैं जा सकती हूँ? अमीरा नहायत अदब से कहती, दांत पीसती, हल्का सा सर झुकाकर बोली तो काजिम के लबों को हल्की सी मुस्कुराहट ने छुआ और दोबारा संजीदा बन के होंठ भींच लिए।
नहीं, मुझे तुम्हारा वो निशान देखना है। सोफे की पुश्त से टेक लगाकर वो टांग पर टांग चढ़ाकर बोला। क्या? कौन सा निशान? अमीरा ने सर उठाकर सामने बैठे गॉडजिला को देखा। तुम्हारी ब्यूटी बोन के बिल्कुल नीचे है जो। क्यों? आपको क्यों देखना है? अमीरा ने दुपट्टा अपनी गर्दन पर ठीक किया। क्योंकि मुझे वो निशान पसंद है, सर्द लहजे में जवाब दिया गया। अमीरा की दिल की धड़कनें एकदम से तेज़ हुई और इसके कमरे में सर अंजाम दी जाने वाली शिद्दतें याद आई तो अचानक से इसे गर्दन पर दांतों के निशान पर जलन महसूस होने लगी। ये इंसान तो इससे नफरत करता था ना, फिर अचानक इसका ऐसी बातें करना। अमीरा को घबराहट हुई। अभी हमारा निकाह हुआ है, अभी मैं आपकी मनकूहा हूँ, इसलिए अभी आप मुझसे ऐसी कोई फरमाइशें नहीं कर सकते। और हाँ, जब तक मैं बीवी नहीं बन जाती मुकम्मल तौर पर, तब तक आप मुझसे दूर रहेंगे। अच्छा, तो ये किस किताब में लिखा है कि एक शोहर अपनी मनकूहा से ऐसी फरमाइशें नहीं कर सकता, जबकि कोई लोग तो निकाह के फ़ौरन बाद ही एक हो जाते हैं। मैंने तो फ़कत फरमाइश की है, काजिम कहता यकदम इसे अपनी जगह से खड़ा हुआ, जिसे देख अमीरा घबराई। और पूरी स्पीड से दरवाजे की जानिब भागी के रास्ते में से काजिम ने इसे कमर से पकड़ती पीछे अपनी जानिब खींचा था कि वो सीधी इसके चौड़े सीने से टकराई थी। काजिम की परफ्यूम की खुशबू इसके नथों से टकराई थी, जिसमें गहरे सांस भरती वो जी जान से लरज़ गई थी। पेट पर इसके हाथ का मजबूत मर्दाना लम्स पाकर इसके जिस्म में हल्का सा स्पार्क हुआ था। कहाँ भाग रही हो? जब तक मेरी फरमाइश पूरी नहीं कर देती तुम यहाँ से नहीं जा सकती। इसे घुमाते इसका चेहरा अपनी जानिब करता वो इसकी कमर पर गिरफ्त मज़ीद तंग कर, कर गया। मैंने अभी आपसे क्या कहा है? अमीरा दुपट्टे पर अपने हाथों की गिरफ्त सख्त करती नरमी से बोली। जानती थी अगर गुस्से से बोलेगी तो वो मज़ीद ज़िद करेगा। वो छोटी सी जान कहाँ इसकी ज़िद का मुकाबला कर सकती थी, वो भी इस वक्त जब वो तन तन्हा थी।
मैं इन सब बातों को नहीं मानता। अगर यहाँ से जाना चाहती हो तो जैसा मैंने कहा है वैसा करो। अमीरा के सुर्ख हर मसनूई चीज़ से पाक लबों को देखता, खुद पर कंट्रोल करता बोला, आप मुझे धमकी दे रहे हैं? धमकी नहीं, अभी तो सिर्फ वार्न कर रहा हूँ। अमीरा को शर्म आई, वो कैसे खुद इसे वो निशान दिखा सकती थी। काजिम, मैं कैसे ये कर सकती हूँ? क्यों, इसमें क्या बुराई है? जब तुम मुझे लिप किस कर सकती हो, ये तो कर ही सकती हो। काजिम ने इसकी काजिम ने इसे इसकी आज की हरकत याद करवाई। वो मैंने जानबूझकर तो नहीं की थी, वो तो बस नेचुरली हो गई। अमीरा नज़रें इसके सीने पर टिकाए हल्की आवाज़ में बोली, किस तो किस होती है, फिर चाहे जानबूझकर की जाए या नेचुरली। और अभी फ़िलहाल मैं किस नहीं मांग रहा, मुझे वो निशान देखना है। काजिम इसकी झुकी नज़रों को देखते गोया हुआ। अमीरा की बिगड़ी हालत इसे बहुत मज़ा दे रही थी। का काजिम प्लीज़ मुझे जाने दे, सच में मुझे बहुत नींद आ रही है और पिछले दो घंटों से मैं यहाँ पर हूँ और अगर मज़ीद मुझे देर हुई तो महानूर और हिना मुझे ढूंढती हुई यहाँ आ जाएंगी। अमीरा हाथ इसके सीने पर रखती इसे खुद से दूर करने की कोशिश करने लगी, जो कि नामुमकिन था। जिसे आना है आने दो, मैं किसी से डरता नहीं हूँ। निशान तो तुम आज दिखा कर ही जाओगी, वरना दूसरी सूरत में हम दोनों आज रात यहीं ऐसे ही गुजारेंगे। काजिम ने इसकी मज़ाहमत को किसी भी हाथ में लाए बगैर कहा। अमीरा ने नज़रें उठाकर बेबसी से इसकी आंखों में देखा। चलो जल्दी करो, अगर यहाँ खड़े रहकर रात नहीं गुजारनी तो। दोनों की आंखें एक दूसरे से मिली थी, सांसों की सांसों से टकरार हुई थी। दोनों ने बैक वक्त एक दूसरे के लबों को देखा था और फिर दोबारा एक दूसरे की आंखों में। वैसे तुम्हारी मुश्किल मैं आसान कर सकता हूँ तुम्हारी मदद करके, काजिम कुछ सोचते हुए बोला। दोनों के लब एक दूसरे से सिर्फ एक इंच की दूरी पर थे। वो इस पर झुका, मुकम्मल इसके नाजुक वजूद पर कब्ज़ था। कैसी मदद? लबों से लबों का टकरार होते होते बचा था। अगर तुम कह दो कि वो निशान आप खुद देख लें तो तुम्हारी मदद करते हुए ये काम मैं खुद कर लूँगा। ये कैसी मदद हुई? आप मुझे छोड़कर मेरी मदद कर दें।
जितनी मदद का मैंने कहा है इतनी ही कर सकता हूँ, अगर मंजूर है तो ठीक, वरना खड़ी रहो मेरी बाहों में। वैसे तुम्हें मेरी बाहों में मज़ा ही आ रहा होगा, आखिर को मुझे इतना चाहती जो हो। मीठा सा तंज किया गया था। ऐसी कोई बात नहीं है, अमीरा हफ्की से बोली, जबकि इस वक्त वही जानती थी इसके अंदर से क्या हालत हो रही है। करने को तो इसने मोहब्बत कर ली थी, लेकिन इसकी कुर्बत का तो सोचा ही नहीं था, और ऐसा तो बिल्कुल नहीं सोचा था वो इसे ऐसे भी तंग कर सकता था। तो फिर कैसी मोहब्बत है, पता नहीं प्लीज़। तो फिर कैसी बात है, पता नहीं, प्लीज़ मुझे जाने दे। वो अब रो देने को रो देने को हुई। बिल्कुल नहीं। कई लम्हे दोनों एक दूसरे की बाहों में गुजर गए। देख लें, अमीरा की मरी मरी आवाज़ गूंजी। क्या क्या कह रही हो, मुझे आवाज़ नहीं आ रही। काजिम जान बूझ कर ऐसा बोला था, वरना इसकी सांसों की आवाज़ भी इसे सुनाई दे रही थी। देख लें, अमी अमीरा ने सर उठाकर अब की बार कदरे ऊंची आवाज़ में कहा था। काजिम मुस्कुराया था और दूसरे हाथ से आहिस्ता से इसका दुपट्टा थोड़ा सा सर से नीचे की जानिब सिरकाया। दुपट्टा सर से सिरकता इसके कंधों पर गिरा था। अमीरा ने हाथों से इसकी शर्ट को दबोचा था। धड़कनें मामूल से तेज़ हुई। नज़रें इसके चेहरे के नक्श पर जमाए ठोड़ी की सीध से शहादत की उंगली से स्ट्रेट लाइन ब्यूटी बोन तक खींचता इसने दुपट्टे को अपने हाथ की उंगलियों में उलझाते दुपट्टे को इसकी गर्दन से हटाया था। अमीरा की साफ सफ़ेद गर्दन Kazim khan के सामने वाज़ेह हुई। गर्दन पर रेंगते इसके उंगलियों के लम्स से अमीरा के वजूद में बरकी लहरें गर्दिश करने लगी थी। इसने आंखें ज़ोर से मीचते काजिम की शर्ट पर हाथों की गिरफ्त मज़ीद सख्त की। इसके भींचे हुए होंठ बंद आंखों को देखते दाएं कंधे से फ्रॉक को नीचे की जानिब खिसकाया तो स्किन कलर की ब्लाउज़ की स्ट्रिप इसके सामने वाज़ेह हुई। मुस्कुराते इसने वहाँ पर अपने नरम गरम लब रखे। कंधे पर इसका लम्स पाते ही अमीरा ने गहरी सांस भरी। अपना शिद्दत भरा लम्स छोड़ता इसने स्ट्रिप को भी कंधे से नीचे की जानिब सिरकाया।
जिससे ब्यूटी बोन के बिल्कुल नीचे बना वो काला निशान वाज़ेह हुआ। मबूहत से इसे देखते काजिम ने इसके इर्द गिर्द शहादत की उंगली गोल गोल घुमाई। इस निशान से Kazim khan को मोहब्बत होने लगी थी। न जाने क्यों ये निशान इसे इतना क्यों भा रहा था कि वो जो इससे नफ़रत करने का दावेदार था, इस एक निशान को देखने की खातिर वो सब कुछ भुला देता था। जब से इसने इस निशान को देखा था, आंखें वापस से इसका दीदार करने को बेताब हो रही थी और अब इसे देख लेने के बाद आंखों को राहत सी मिली थी। निशान को उंगली से सहलाते वो इस पर झुका, पूरे इस्तिहाक से इन पर अपने लबों को रखता, लबों से इसे महसूस करने लगा। काजिम की दाढ़ी और मूछों की मीठी मीठी चुभन अपनी गर्दन पर महसूस करती वो अपने होंठ दांतों तले कुचल गई। वो न जाने कितनी ही देर इस निशान पर झुका इसे शिद्दत से चूमता महसूस कर रहा था। वक्त का दौरानिया बढ़ने लगा। अमीरा को अब इस जगह जलन महसूस होने लगी। सांसें हद दर्जा फूलने लगी तो इसने काजिम के कंधों पर हाथ रखते इसे पीछे की जानिब धकेला था, लेकिन इसमें इतनी ताकत कहाँ थी वो गॉडजिला जैसे लंबे चौड़े इंसान को खुद से दूर धकेल पाती। इसकी छोटी छोटी मज़ाहमतें सब बेकार जा रही थी। आखिर थक कर इसने Kazim khan को खुद से दूर करने के लिए ज़ोर से इसकी गर्दन पर दांत काटे थे। गर्दन पर होती दर्द और जलन के एहसास से काजिम ने इसकी गर्दन से सर उठाया था और अमीरा की जानिब देखा जो इसकी गर्दन पर झुकी काट रही थी। इसने फ़ौरन से इसे खुद से दूर फेंका। अमीरा इस अचानक होने वाले अफताद पर लड़खड़ाती हुई पीछे दरवाजे से जा लगी थी। काजिम ने सख्त नज़रों से इसकी जानिब देखते अपनी गर्दन पर हाथ फेरा था जहां अमीरा ने काटा था। उंगलियों पर कुछ गीलेपन का एहसास हुआ तो इसने हाथ सामने करके देखा जहां इसकी उंगलियों के पोरों पर खून लगा था। अपनी उंगलियों से नज़र हटाते इसने सामने दरवाजे के साथ लगी खुद को टुकर टुकर देखती अमीरा की जानिब देखा था। इसकी नज़र इसकी गर्दन पर पड़ी थी जहां वो निशान वाली जगह टमाटर की तरह सुर्ख थी। काजिम के लब नामहसूस अंदाज में मुस्कुराए।
बिखरे हुलिये में वो सरापाए क़यामत बनी इसकी धड़कनों को मुंतशिर कर रही थी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे काटने की? चेहरे पर सर्द तासुरात सजाए वो भारी रोबदार आवाज़ में गोया हुआ। आप मुझे छोड़ नहीं रहे थे, इसलिए मैंने ये किया। अमीरा अपना हुलिया दुरुस्त करती, दुपट्टा अच्छे से सर पर रखती, यहाँ से भागने की तैयारियों में थी। अगर मैं छोड़ नहीं रहा था तो तुम्हें मेरे छोड़ने का इंतज़ार करना चाहिए था। तुम्हें किसने जंगली बिल्ली बनकर मुझे काटने को कहा? आपने मेरे साथ धोखा किया है। आपने निशान बस दिखाने को कहा था, लेकिन आप तो छूने लगे, इसलिए मैंने ऐसा किया। और जब जब आप मेरे साथ ऐसा करेंगे, मैं भी ऐसा ही करूँगी। समझे आप? अमीरा कहती फ़ौरन से दरवाज़ा खोलकर वहाँ से भागी थी, जबकि Kazim khan वहाँ खड़ा खाली दरवाजे को घूरता रह गया। सर झटकता आईने के सामने खड़े होकर इसने अपनी गर्दन को देखा, जहाँ दांतों के निशान, जहाँ दांतों के निशान वाली जगह सुर्ख हुई थी और निशानों से खून की छोटी छोटी बूंदें निकल रही थी। अफ्रीकन बिल्ली निशान पर हाथ फेरता वो गुस्से से बड़बड़ाया। अमीरा दबे कदमों से चलती अपने कमरे में आई थी, जहाँ वो दोनों पूरा कमरा साफ करके लाइट ऑफ करके आराम से बेड पर सोई हुई थी। अमीरा ने दोनों को देख रब का लाख शुक्र किया था। अगर वो जाग रही होती तो सौ सवाल करती इससे। अमीरा जल्दी से दबे पाँव चलती बेड के पास आई और दुपट्टा उतार कर सर की जानिब रखती आराम से लेट गई। कासिम की शिद्दतें याद करके इसका दिल एक बार फिर स्पीड से धड़कना शुरू हुआ था। इसने अपने निशान पर अपना हाथ रखती काजिम के लम्स को महसूस करते अपनी आंखें सुकून से बंद की। काजिम के मूछों और दाढ़ी की चुभन इसे अभी भी इस निशान पर चुभती महसूस हो रही थी। काजिम भाई ने जान छोड़ दी। अमीरा आंखें बंद किए काजिम के ख्यालों में खोई हुई थी कि अपनी कान कि अपने कान में सरगोशी की आवाज़ सुनकर इसने झट से अपनी आंखें खोली और नज़रें फेर कर माहनूर की जानिब देखा, जो इसके कान के पास झुकी मुस्कुराती इसकी जानिब ही देख रही थी। मैं मैं काजिम के साथ तो नहीं थी, अमीरा अटक कर बोली। मैं तो दादू के साथ थी। मेरा अमीरा झूठ बोल गई। अगर सच कहती तो माहनूर इसे मज़ीद तंग करती।
अच्छा तो दादू के पास जाने से मैडम की धड़कनें इतनी बड़ी हुई हैं। अमीरा की तेज़ धड़कनों की धक धक खामोश कमरे में साफ सुनाई दे रही थी। मुझे बहुत नींद आ रही है, मैं सोने लगी हूँ, तुम भी सो जाओ। अमीरा बिना इसकी बातों का जवाब दिए साइड की करवट लिए आंखें बंद कर गई। महनूर भी मुस्कुराती आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगी। आज हल्दी का फंक्शन था। पूरे वेला में अफरा तफरी मची हुई थी। सब अपने अपने कामों में मसरूफ़ थे। महनूर, अमीरा और हिना अपने कमरे में बैठी शाम के फंक्शन की प्लानिंग कर रही थी कि मुलाजिम एक बड़ा सा बॉक्स उठाए इनके कमरे में दाखिल हुई। तीनों बॉक्स को देख हैरान हुई। मुलाजमा ने बॉक्स बेड पर रखा। ये क्या है? अमीरा ने हैरत से इसे देखते सवाल पूछा। पता नहीं बीबी जी, डिलीवरी वाला लड़का देकर गया है। हिना बीबी जी के नाम पर मुलाजमा कहती वहाँ से चली गई। ये मेरे लिए आया है? हिना इतने बड़े बॉक्स को देख तजस्सुस से बोली। ये किसने भेजा है तुम्हें? महनूर ने पूछा, जिस पर हिना कंधे उचका गई। पता नहीं किसने भेजा है, खोल कर देखती हूँ, आखिर इतने बड़े बॉक्स में है क्या? हिना बॉक्स की जानिब बढ़ी और इसे खोलने लगी, जबकि अमीरा और महनूर भी इसके साथ खड़ी देख रही थी। बॉक्स की पैकिंग खोलने के बाद इसने बॉक्स ओपन किया। बॉक्स में ड्रेस और साथ ड्रेस के साथ का खुस्सा पड़ा था। हिना ने ड्रेस बाहर निकाला। Full long light yellow colour का फ्रॉक, जिसके गले बाजू पर हल्का फुल्का मोतियों का काम हुआ था। साथ बिल्कुल लाइट सा हम रंग दुपट्टा, जिसके पास बॉर्डर पर काम हुआ था। नीचे चूड़ीदार पजामा और साथ ही येलो ही खुस्सा था। देखने में ये ड्रेस जितना सिंपल नफीस सा था, इतना ही महंगा था, जिसका अंदाज़ा इन्हें फ्रॉक के साथ लगे प्राइस टैग को देखकर हो गया था। वाह यार, क्या ड्रेस है। अमीरा और महनूर दोनों की आंखें ड्रेस देखकर चमकी। ड्रेस तो बहुत प्यारा है, लेकिन मुझे ये भेजा किसने है? हिना ड्रेस को आगे पीछे करके देखती हुई बोली।
बॉक्स में देखो कोई नोट होगा, अमीरा ने सोचते हुए कहा। महनूर ने जल्दी से बॉक्स खंगाला, लेकिन बॉक्स खाली था। मुतसिम इनके कमरे के बाहर खड़ा तीनों को देख रहा था। इसने ही ये ड्रेस हिना के लिए ऑर्डर की थी। कल वो इसको भारी कपड़ों में अनकंफर्टेबल महसूस कर रहा था। ऊपर से इसका दुपट्टा सर पर ना लेना इस, इसे सख्त नागवार गुजरा था। और सबसे ज़्यादा गुस्सा तो इसे इसके पाँव में इतनी ऊंची हील देख कर आया था, इसलिए इसने आज इसके लिए अपनी पसंद से शॉपिंग की थी। वो दरवाजे के बाहर खड़ा हिना को देख रहा था, जो ड्रेस सीने से लगाए इन दोनों से महू गुफ्तगू थी। अल्लाह जाने किसने ये ड्रेस भेजी है, क्या हमें मामा को बताना चाहिए? हिना सोचती हुई बोली। नहीं, मामी को मत बताना, मामी को पता चला तो घर में सब घर वालों को पता चल जाएगा। मुझे लगता है ये ड्रेस गलत एड्रेस पर आ गई है। हिना कोई और भी तो हो सकती है, लाजमी नहीं हमारी हिना ही हो। अमीरा इसे टोकते बोली। तो फिर इस ड्रेस का क्या करें? हिना ड्रेस को बेड पर रखती बोली। इसे फ़िलहाल बॉक्स में डालकर वार्डरोब में रख दो, बाद में देखेंगे इसका क्या करना है। हाँ ये ठीक है, महनूर ने भी अमीरा की बात में हाँ मिलाई। मुतसिम जो कब से बाहर खड़ा इनकी गौहर अफशानियाँ सुन रहा था, ड्रेस को रखने के मशवरे पर इसने सख्ती से अपनी मुट्ठियाँ भींची। वो जिसने इसे आज के फंक्शन के लिए ड्रेस भेजी थी, वो इसे एक साइड पर रखने वाली थी। मुतसिम बिना कुछ भी सोचे कमरे में दाखिल हुआ, जबकि तीनों इस अचानक अपने कमरे में देख सीधी होकर खड़ी हुई। ये ड्रेस मैंने भेजा है, मुतसिम साफ गोई से कहता तीनों को हैरान कर गया, जबकि महनूर तो कुछ ज़्यादा ही शौक हुई थी। इसके भाई ने वो भी किसी लड़की के लिए ड्रेस भेजा था, जबकि आज तक इन्होंने ऐसा जब तक जब जबकि आज तक इन्होंने इसे क्या अपनी मंगेतर को भी कुछ नहीं लेकर दिया था। और अगर महनूर कभी ज़्यादा ज़िद करती भी तो बस अपना कार्ड इसे दे देता था शॉपिंग के लिए, पर खुद कभी साथ नहीं जाता था। भाई आपने ड्रेस भेजी है, वो भी हिना के लिए? महनूर अटक कर बोली। हाँ मैंने भेजी है। क्यों, कोई प्रॉब्लम है? बारी आवाज़ पर महनूर ने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाया और चुप कर गई। लेकिन मुतसिम भाई, आपने हिना के लिए ड्रेस क्यों भेजी है? अमीरा ने हैरानगी से पूछा, जबकि हिना चुप खड़ी मुतसिम को घूर रही थी।
क्योंकि मुझे इसकी ड्रेसिंग अच्छी नहीं लगी। दरवाजे के पास ब्लैक जीन्स के ऊपर ब्लैक शर्ट पहनी, बालों को हमेशा की तरह सलीके से सेट किए हुए वो खड़ा दोनों हाथ पैंट की पॉकेट में डाले वो इत्मीनान से गोया हुआ। जबकि अमीरा और महनूर शौक में गोताजन हुई मुतसिम खान को बस देखती रह गई। इनके पास तो जैसे मुतसिम से कुछ कहने के अल्फाज ही ख़त्म हो गए थे। आज के फंक्शन में तुम यही ड्रेस पहनोगी और बिल्कुल तैयार नहीं होगी, मुतसिम अपनी कहता मुड़ा। मैं क्यों ये ड्रेस पहनूं? मुझे ये ड्रेस बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। मैं वही ड्रेस पहनूंगी जो मैंने पसंद किया है और मैं ये खुस्सा नहीं पहनती, मैं हील्स पहनती हूँ। और शादी और शादी पे कौन पागल मेकअप नहीं करता, मैं तो करूँगी। आप प्लीज़ अपना ये ड्रेस ले जाएं। हिना जो कब से चुप खड़ी थी इसके हुक्म पर तपती बोली। मुतसिम जो जाने ही वाला था इसकी बातों पर इसे पलट कर देखा। तुम वही करोगी जो मैंने कहा है और तुम आज यही ड्रेस पहनोगी। वो चलता इसके करीब हुआ। जबकि अमीरा और महनूर मुतसिम खान के तेवर देखते खिसक कर थोड़ा सा साइड पर खड़ी हुई। हिना ने इन दोनों की जानिब देखा जो इसे अकेला मैदान में छोड़कर खुद साइड पर खड़ी हो गई थी। देखें आप ये क्या कर रही हैं, आप मुझ पर कैसे हुक्म चला सकते हैं? मैं अपनी मामा को बताऊंगी। मुतसिम खान की नज़दीकी पर वो बौखलाती हुई बोली। जिसको बताना है बता दो, लेकिन तुम वही करोगी जो मैं कहूँगा। आज से तुम मेरी मर्ज़ी के मुताबिक चलोगी, वही सब करोगी जो मुझे पसंद है, वही पहनोगी जो मुझे अच्छा लगता है, समझी तुम? इसके चेहरे की जानिब थोड़ा सा झुकता, अपनी गर्म सांसें इसके चेहरे पर छोड़ता वो पीछे हुआ। मुतसिम के इस इंकशाफ पर महनूर और अमीरा ने मुंह खोले एक दूसरे की जानिब देखा कि भाई ये हो क्या रहा था। इनकी गुनाहगार आंखें आखिर ये देख क्या रही थी। दोनों ने अपनी आंखों को मसल कर सामने देखा कि कहीं वो ख्वाब तो नहीं देख रही, लेकिन आंखें मसलने के बाद भी मुतसिम को अपने सामने खड़े देख इन्हें यकीन हो गया ये कोई ख्वाब नहीं हकीकत है। इन्हें बेचारी हिना पर तरस आया, लेकिन इनमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो हिना की तरफदारी में कुछ बोलती।
किस हक से आप मुझ पे हक जमा रही हैं? मेरे बाप हैं, मेरे भाई हैं, हिना तड़क कर बोली। ना मैं तुम्हारा बाप हूँ और ना ही तुम्हारा भाई, समझी? तुम्हारा होने वाला शोहर हूँ, इसलिए वैसा ही करो जैसा मैंने कहा। हिना की ठोरी को अपने हाथ की दो उंगलियों से उठाया, इसका चेहरा अपने चेहरे के मुकाबले करता बोला। नज़रें इसके होंठे होंठों के किनारे पर सजे दिल पर ठहरी तो गले में कांटे से चुभने लगे। सीने में जलन और सिगरेट की शदीद तलब होने लगी। बेहुदी के आलम में इसने दूसरे हाथ से इसके दिल को छूना चाहा था कि हिना ने इसके सीने पर हाथ रखते इसे पीछे की जानिब झटक दिया कि वो जो इसके शहर में जकड़ा हुआ था कुछ कदम इससे दूर हुआ और होश की दुनिया में आया। माहनूर अपने भाई को माहनूर अपने भाई को बोलो यहाँ से चला जाए। हिना भागती इन दोनों के पास आती, इनके पीछे छुपती हुई बोली, जबकि मुतसिम इसके खुद से दूर झटकने पर खून अशाम नज़रों से इसे ही घूर रहा था। इसे शाम को ये ड्रेस पहना देना और हाँ, इसे ज़रा भी मेकअप किया तो तुम दोनों की खैर नहीं, मुतसिम कहता इनके पीछे छुपी हिना को सख्त नज़रों से देखता वहाँ से निकलता चला गया। इसके जाते ही तीनों ने सुख का सांस खारिज किया था। हाय जालिम, ये मेरी आंखों ने आज क्या देख लिया? ये मेरा भाई मुतसिम खान है। माहनूर अमीरा की जानिब देखती बोली। अल्लाह, इसका मतलब भाई को हिना से मोहब्बत हो गई है। अब की बार अमीरा बोली, जबकि हिना इन दोनों के दरमियान परेशान सी कभी माहनूर को देख रही थी तो कभी अमीरा को। तुम दोनों ये क्या बकवास किए जा रही हो? कितना बदतमीज़ है तुम्हारा भाई। मैं अभी मामा को बताती हूँ, हिना ऊंची आवाज़ में कहती कमरे से बाहर निकली थी।